लैटिन अमरीकी देश ब्राजील में सोयाबीन के घरेलू बाजार भाव में भारी गिरावट आने के संकेत मिल रहे हैं, क्योंकि मंडियों में विशाल मात्रा में इसकी सप्लाई होने लगी है, जबकि उसके मुकाबले मांग कमजोर बनी हुई है। हालांकि प्रतिकूल मौसम के कारण ब्राजील में इस बार सोयाबीन का उत्पादन पूर्व अनुमान के मुकाबले काफी घटने की संभावना है, लेकिन फिर भी पिछले सीजन से कुछ अधिक हो सकता है। प्रमुख उत्पादक क्षेत्रों में सोयाबीन की अगैती नई फसल की कटाई तैयारी पहले ही आरंभ हो चुकी है। दक्षिणी ब्राजील के परानागुआ बंदरगाह पर सोयाबीन का एफ एस भाव 2 जनवरी को एक सौ सैंतालीस रियाल प्रति बोरी यानी चार सौ छियानवे दशमलव पचानवे डॉलर प्रति टन चल रहा था, जो 18 जनवरी को घटकर 122 रियाल प्रति बोरी यानी चार सौ बारह दशमलव चवालीस डॉलर प्रति टन रह गया। इस तरह महज 15 से 16 दिनों के अंदर सोयाबीन के निर्यात ऑफर मूल्य में 17 प्रतिशत की भारी गिरावट आ गई। वहां सोयाबीन की प्रत्येक बोरी 60 किलो की होती है। ब्राजील के सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य माटो ग्रोसो के रोंडोनोपोलिस में सोयाबीन का हाजिर भाव स्पॉट price इसी अवधि के दौरान 126 रियाल प्रति बोरी यानी चार सौ पच्चीस दशमलव छियानवे डॉलर प्रति टन से घटकर 108 रियाल प्रति बोरी तीन सौ पैंसठ दशमलव ग्यारह डॉलर प्रति टन पर आ गया। ध्यान देने की बात है कि माटो ग्रोसो प्रांत में इस बार मौसम की हालत काफ़ी खराब रहने से सोयाबीन फसल की हालत अच्छी नहीं है और किसानों की चिंता बढ़ती जा रही है। इस राज्य में लंबे समय से अच्छी वर्षा नहीं होने के कारण सूखे जैसा माहौल बना हुआ है, जिसे देखते हुए वहां सोयाबीन का उत्पादन अनुमान लगभग 90 लाख टन घटकर 390 लाख टन नियत किया गया है। यह उत्पादन आंकड़ा पिछले सीजन के उत्पादन चार सौ तिरपन लाख टन से भी तिरसठ लाख टन या करीब 14 प्रतिशत कम है। ब्राजील से सोयाबीन का निर्यात भी धीमी गति से हो रहा है, क्योंकि चीन सहित अन्य प्रमुख आयातक देशों में इसकी मांग कमजोर पड़ गई है। 2022 से 23 के मार्केटिंग सीजन के दौरान ब्राजील को अपने कुल सोयाबीन उत्पादन के पैंसठ दशमलव आठ प्रतिशत भाग का निर्यात करने में सफलता मिली थी। चीन के आयातक फिलहाल इंतजार करो और देखो की नीति अपना रहे हैं, क्योंकि उन्हें सोयाबीन का भाव कुछ और घटने की उम्मीद है। चीन ब्राजीलियन सोयाबीन का सबसे प्रमुख खरीदार देश है। Bureau report, Market Times TV.